नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं स्पेशल ज्योतिष दिशा सत्य की राह आपके साथ। ये है आपका एस्ट्रो फ्रेंड। उम्मीद करते हैं कि हमारे जो प्रयोग हैं वो आपके जीवन में कुछ न कुछ खुशियां ले आ रहे हैं और इन्हीं उम्मीदों के साथ जब हमारे पास आप आते हैं और जो प्यार आप लुटाते हैं, इसके लिए हम शब्द कहाँ, किसी भाव को व्यक्त करने के लिए शब्द कभी भी पूरे नहीं पड़ सकते, क्योंकि भाव असीमित है, शब्द सीमित है। आज हम आपको जो बताने जा रहे हैं, तो हाँ, आभार आप सबका, प्यार आप सबका बनाए रखिएगा। हमसे आप 11 से 21 तक गाज़ियाबाद मिल सकते हैं। 11 मार्च से 21 मार्च 2019 गाज़ियाबाद में हम रहेंगे। गाज़ियाबाद में आप हमसे मिलने के लिए निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास पर कॉल कर सकते हैं। बाकी के भी नंबर्स चलते रहते हैं। आप गाज़ियाबाद एनसीआर में कहीं पर भी कल्चर वैली स्कूल भी खोल सकते हैं। इसके लिए राकेश जी का नंबर है और एक और नंबर है, उस पर आप कॉल कर सकते हैं और कल्चर वैली से जुड़ी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आज जो हम बताने जा रहे हैं, ये अपने दुर्भाग्य को कैसे पहचानना है, ये हम आपको बताएंगे महज पाँच मिनट में। अक्सर हम कुछ न कुछ लक्षण बताते रहते हैं और ये भी उन्हीं लक्षणों में से एक है। इनसे बचने के लिए भी हम आपको उपाय बताएंगे कि इससे बचना कैसे है। इसके लिए एक कवच हम बताएंगे आपको, जो आपको हमारे कार्यालय से मन कहेगा तो मंगा लीजिएगा, नहीं तो कोई बातें नहीं है। जान लीजिए केवल दुर्भाग्य कैसे सांकेतिक रूप से बताता है। पहली चीज, अच्छा हाँ, दुर्भाग्य कहते किसे हैं, दुर्भाग्य किसे कहते हैं ये जान लीजिए पहले। सामान्य रूप से एक नंबर से फेल हो गए, एक नंबर से परीक्षा में जो आया था नहीं लिख पाए, दस प्रश्न थे, दसों आ रहे थे, गलत करके चले आए, परीक्षा की कॉपी गुम हो गई, मार्क्स गड़बड़ हो गए, साल बर्बाद हो गया। कुछ तो ऐसे लक्षण। जिस भी बिजनेस में हाथ डाला बिजनेस फेल हो गया, कुछ ऐसे लक्षण। जिससे भी प्यार किया धोखा मिला, कुछ ऐसे लक्षण। ये दुर्भाग्य ही है तो और क्या है। जिससे भी प्यार किया शादी नहीं हुआ, लड़का भाग गया, लड़की भाग गई, ऐसे लक्षण।
दस पाँच लाख कहीं लगाया था, बिल्डर भाग गया, जमीन नहीं दिया, मकान नहीं दिया, दुर्भाग्य है। जब भी नई गाड़ी लेते हैं लड़ जाती है, भिड़ जाती है, टूट जाती है, फूट जाती है, दुर्भाग्य है। भाई ही जमीन हड़प लिया, बहन ही जमीन हड़प के बैठी है, दुर्भाग्य है। जो चीज अपने हाथ में नहीं है और वो चीज कष्ट दे रही है, वही दुर्भाग्य कहलाता है। कैसे जाने कि आपके साथ दुर्भाग्य आपका कितना है, मैं बताता हूं। <coughs> अगर आपके पांव की अंगुलियों के बीच में स्पेस हो, अंगुलियां पांव की छितराई हुई हों, तो यह दुर्भाग्य का एक बड़ा लक्षण है। नंबर दो, महिला के लिए स्पेशली। दूसरा नंबर जब हम बताएंगे ये स्पेशली फॉर गर्ल्स एंड महिला। <clears throat> हाथ की जो ये पीछे का पार्ट है, इसकी सारी नसें, नस यहां से दिखाई दे, बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, बहुत बड़ा दुर्भाग्य है, बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। अब यहां दुर्भाग्य पैसे से ना जोड़िएगा, सुख और इज्जत से जोड़िएगा। अंगुलियों के मामले में जो महिलाओं पर हमने बात कहा है, इसको आप <coughs> पैसे और इज्जत से जोड़िएगा, क्योंकि बहुत सारी ऐसी महिलाएं आपको बॉलीवुड में मिल जाएंगी जिनके हाथ के पीछे की नसें बहुत दिखती होंगी, एकदम से सूखी सूखी सी। शकल बड़ी अच्छी है, शरीर सुडौल है, लेकिन अंगुलियों की स्थिति देखेंगे तो इतना गंदा लगेगा कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। एकदम पतली पतली नसें दिख रही हैं, बिल्कुल सूखी सूखी हड्डी हड्डी सी दिखाई देती है। अब यहाँ समझने वाली बात है कि वो कितनी सुखी हैं, समझने वाली बात है। बाकी पैसा हो सकता है, यहाँ का दुर्भाग्य दूसरा वाला है। आपके घर में दवाओं पे खर्च खूब हो रहा हो तबीयत से, बड़ा दुर्भाग्य है। कोर्ट में खर्च हो रहा हो, बड़ा दुर्भाग्य है। मुंह से स्मेल आए, बदबू आए, बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। घर में अल्प आयु में बहुत सारी मृत्युएं हों, कहो बहुत सारे लोग कम उम्र में मर गए हों, दुर्भाग्य है।
घर में किसी न किसी को लड़का या लड़की जुए और शराब की लत हो, लत, शराब मात्रा में पीना मेरे ओपिनियन में बुरी बात नहीं है, मात्रा, बहुत सारे लॉजिक हैं इसके पीछे, फिर कभी बताएंगे। लती ना हो कि रोजे पीना है, लीवर खराब हो मर जाए, रोजे पीना है, दुर्भाग्य है। जुआ, घर से ईशान कोण में, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, बाहर निकलने के बाद आपका घर, घर के बाहर टावर है, कैंपस है, सोसाइटी है, उसके पास भी, उसके आसपास अगर गंदा नाला, गंदगी, घूर, गांव में घूर होता है, अगर ये है तो ईशान कोण में, नॉर्थ ईस्ट में, तो दुर्भाग्य है। बाकी किसी कोण में कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करें, बता तो दिया हमने, करना क्या है। हमारे संस्था से दो चीज़ें इसके लिए हमने निर्मित किया था बहुत पहले, कभी उसका जिक्र नहीं किया। कुछ लोग ये भी कह सकते हैं कि इस चीज़ को बेचने के लिए कर रहे हैं, तो कोई बाध्यता नहीं है। एक सूर्य ग्रह दीप मंगवा सकते हैं निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास पर कॉल करके, या बाकी नंबर जो है nine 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 zero two four zero nine nine, इस पर कॉल करके सूर्य ग्रह दीप मंगवा सकते हैं। पहली चीज़ कैसे जलाना है वो बता दिया जाएगा, ये मेरा इन्वेंशन था ग्रह दीप। नंबर दो, सूर्य कवच, ये भी चीज़ है। सूर्य कवच एक्सपेंसिव होगा, ये आपके हाइट और वेट के अकॉर्डिंग होगा। ग्रहदीप कोई एक्सपेंसिव नहीं है, तैंतीस चौंतीस सौ में संभवतः हो जाएगा, ग्यारह दिया, तो वो आप बात कर लीजिएगा, बाध्यता नहीं है। इसके अलावा और बाकी तो लोगों का आशीर्वाद लेते रहें, सात्विक रहें, पत्थर निकाल फेंकें, आशीर्वाद खूब लें, तो दुर्भाग्य कट जाता है। Thank you प्यार बनाए रखने के लिए, मुस्कुराते रहें और कल्चर वैली शुरू कर सकते हैं। <laughs> नमस्कार, श्री राधे।